दोस्तों नुश्कार स्वागत आप सबीका उल्याटाफ़ोर्श्टी य्टूब चनल पर जिसले कि दोस्तों आप जानते किसी ब्रती सम्मंदित कोई भी जानगा ही होती है आप सबीका उल्याफ़ोर्श्टी चनल के माध्यापन से दी जाती इस वीडियो में बात करेंगे नई प्राइमरी सिच्छक भरती के बारे में सुपर टीटी 2023 को लेकर साथ ही अगर बात की जाए नई सिच्छा सेवा चैन आयोक के बारे में क्योंकि आप जानते हैं कि तमाम जो भरतियों के विग्याबन आपको देखने के लिए मिलेंगे वो नई सिच्छा सिवा आयोक के माध्यम से ही जारी होंगे लेकिन इसके साथ अगर बात की जाए नई प्राइमरी सिच्छक भरती के बारे में क्योंकि काफी लंबे समय से अब बैरती संगर्स करें कभी टुईटर बार तो कभी धरना बदरशन तो कभी नई प्राइमरी सिच्छक भरती को लेकर कोट में याचिका तक दाखिल करना इसी के संबन्द में अगर बात की जाए नई प्राइमरी सिच्छक भरती को लेकर बरतमान में ऑफीशल अपडेट क्या है वह आपस भी यहां वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं और वीडियो को शियर अबश्य करने और भी छात्रों तक इससे के तमाम जो जानकारियां है सिच्छक भरती के बारे में रियल जानकाई उनको मिल सके सुनिए आगे वीडियो जिस पोस्ट में यह लिखा गया है कि अपर जो है गड़े सर्द्वारा सन्युक्त निजा सिच्छा निदे सक गड़े सर्द्वारा अगस्त सितंबर तक नहीं प्रात्मिक सिच्छा भरती का विज्यापन देखने को मिल सकता है तो उस पर काफी साथियों ने हमारे कि कमेंट किया कि यह भी सरकार का जुम्ला होगा यह होगा बोया हर कुछ मैं कवी मेरा इसके तही मुझे बीभाग में आना जाना लगा रहता है क्योंकि बैएरु करना अन्यूय निवहार होता लगनों के साइबर से थाने में फाई आर हुई है जिसके तहिए भी बेजनें के लिए जब बुला वान था मुझे तब अपर जाना पान पर जानना पर जैना पर जाना मैंने पूछा सर क्या भरती है भरती हमने तो भरती के लिए लड़ा भी डीलेड भी किया टेट भी पास हुए और नौकरी तो मिली नहीं लेकिन यह जरूर मिल गया उसी बातों बातों के एक सिल्सले में उन्होंने कहा कि देखिए भरती का जो तैयारिया अभी तक तो विभाग आपसे इसपश्ट कहते था कि भरती का विग्यापन आनो ना है नहीं जाकि किसी दूसरे छेत्र में करो लेकिन आप विभाग में कुछ सुखबुकाहाट है अग सितंबर तक आएगा यह मैं नहीं कह रहा हूं कि आप भरोसा करिए लेकिन उन चीजों को देखते हुए हमें हाथ पे हाथ पर रखके तो बैटना नहीं है मैं इसलिए सांध सोसल मीडिया पर इतने दिन से था क्योंकि मेरी मजबूरी है मेरे उपर दबाव था प्रशाजम क प्रदेस सिख्भर्ति मुद्द्य से जाना जाता है ऊद्धरपर्देश की सरकार प्रसासन ऊद्धरपर्देस का बेसिक बिभाग सब 37 golf प्रात्मिक सिख्वर्ती के नाम से नहीं प्रात्मिक सिख्वर्टी को जानते हैं सब को पता कि 77 बजार भरती मांग रहे हैं लेकिन 77 बजार भरती कोई आगे पीछे मिलना ही मिलना है लेकिन आप मुद्द्ध को डाइवर्ट मत करिये अगर प्वेपर में छपके आ जाता सतरा हजार तो आप सत्रा सत्रा चिल आने लग जाते हैं पहले चीज आप एक नाव पर खड़े रहिए कभी भी दाएं बाएं मत होईए 97,000 बरती आपका हक है आपका अधिकार है नहीं तो आप आपको आधा समय बताने में मीडिया को सरकार को विभाग में यह लग जाएगा कि आप चाहते क्या हैं क्योंकि आपने देखा होगा कि जब भी 97,000 बरती के लिए लड़ता था तब तक जो है विभाग मीडिया उसको अरच्छन वाले मुद्द्य सो जोड़ देती थी हमको बताते बताते कम से कम 25 दिन कितना नहीं देना उनका कार है हमको कितना लेना हमारा कार है लेकिन आप जो आपकी सोची छोटी हो जाएगी कि हमको 17,000 लेना है तो आपको सरकार को मजबूरन भरती देना होगा जाए 15,112 दे जाए 63,000 दे जाए 97,000 दे जितना भी दे लेकिन देगी तो लेकिन सोच तो बड़ी रखो मीडिया को विभात को गुम्राइल हमको ना कर पाए इस चीज़ जाए कि सिच्छा मंत्री जी ने विधान सबाद सत्र में बोला था कि मेरे पास 126,000 पद भर चुके हैं और उसमें उन्होंने सिच्छा मित्र अंदेशकों को भी बोला था इनके पैद मेरे जो सिच्छा का अनपात है वह भर चुका है तो मैं इस चीज़ को इसलिए आपको बताना चाहता हूं कि आप सब क्या करते हैं गुम्रा हो जाते हैं क्योंकि हमें और भी चीज़ों को कोई भी जन कोई पत्रकार कोई न्यू चैनल कोई भी क्योंकि सरवे तो अब होने वाला है लोग सबग चुनाओ देखते मीडिया भी सक्री होगी हर चीज़ सक्री होगा लेकिन पहले चीज़ यह भी ध्यान दीजिए कि जो यह सिच्छा मंत्री जी एक लाग 26 जार का रटा हुआ रटाया बयान बोलते हैं कि छा सिच्छा कंपार्थ में बराबर हो चुके हैं हम ज्यादा भरती नहीं दे पाएंगे पहली जिस तो यह अंदेशक सिच्छा मित्रों को जोड़के बोलते हैं अगर अगर जो है सिच्छा मंत्री जी है एक लाग 26,000 बनकर्थ स्विकार करते हैं तो यह किस नियंके अधार पर ने नुठ सामिल किया है क्योंकि एक त्ड़ाँजmek सुप्रिम कोडम बोलते हैं कि माझल नहीं है दूसरी त्रह भी काते हैं कि हमें एक लाग 296 LOL बनकर दीए हैं कि के अंदर सरकार ने भी बयान जारी किया था संसदी संसत की सिमित ने सरकारी स्कूलों में 9,80,000 जादा पत बताया है कि पूरे भारत वर्स में खाली है जिसमें राज उत्तर प्रदेश की सरकार में कम से कम सवाव लग पत खाली है और इनको भरने के लिए सरकार ने राज सरकार को अदेश भी दिया है तो अगर सिच्छा मंत्री जी बोलते हैं पद भड़ा हुआ है तो संसद की सिमित इस अधार पर उत्तर प्रदेश सरकार को कहती है कि प्राइमरी विद्यालों में आप सिच्छकों की पद भरती करिए पहला चीज दूसरा चीज क सरकार यह भी बोलती है कि पंद्रा लाग सिच्छा मित्र पूरे भारत वर्स में हैं तो आपने किस अधार पर पता है कि सदस्त का नाम तो जारी कर दिये अब आयोग के गठन की बात है हमको दो मांग रखनी होगी हमको दो मांग रखनी होगी अगर यह चार सहित्ता से पहले आयोग का गठन कर देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं फिर आयोग पर ही धरना होगा अगर अचार सहित्ता से पहले आयोग का गठन करते हैं तो पूरी तयारी के साथ आयोग में धरना होगा रात दिन होगा और कहा जाएगा कि नए आयोग का ग सब्सक्राइब कर दिया तो विग्यापन आखिर कब तक अगर कहते हैं कि भाई सीट नहीं रिख्ठ है तो आप के अंदर सरकार आपको किस अधार पर संसत की सिमिति आपको कहती है कि सवाह लाग पत्खा लिए उसका आख्या दीजिए आपने किस अधार पर सुप्रीम कोर्ट में अलप नामे में का 51212 पत्खा लिए आपने चुनाओं के समय में किस अधार पर सत्रह अजार के लिखी था